छह महीने बाद पाकिस्तान से भारत वापस लौटी अंजू। अब खबर है कि बच्चों से उसकी मां को मिलने के लिए भी इनकार कर दिया है उसी के बच्चों ने। सिर्फ इतना ही नहीं, घर वालों ने अंजू को सोसाइटी में भी बैन करवा दिया है, उसकी एंट्री वहां पर बैन करवा दी है। सोसाइटी के गेट में सुरक्षा व्यवस्था भी बढ़ा दी गई है। अंजू का घर राजस्थान भिवाड़ी में है और भिवाड़ी की सोसाइटी में है। उसका पति अरविंद और दो बच्चे वहां पर रहते हैं। दिल्ली और एयरपोर्ट पर उतरने के बाद अंजू कहाँ गई किसी को नहीं पता। इस बात की किसी को कोई जानकारी नहीं है। वो ना तो अपने घर पहुंची और ना ही अपने पति के घर पहुंची। खबर यह है कि आईबी की टीम बच्चों से बातचीत कर रही है। अरविंद के फ्लैट पर पहुंची थी। भिवाड़ी के एडिशनल एसपी ने बताया कि मामले की एफआईआर दर्ज हो चुकी है और इस पर चर्चा पड़ताल भी की जा रही है। अगर अंजू भिवाड़ी आती है तो उनसे भी पूछताछ की जाएगी और ज़रूरत पड़ी तो अंजू को गिरफ्तार भी कर लिया जाएगा। जानकारी के मुताबिक अरविंद के फ्लैट पर भी किसी को आने जाने की अनुमति नहीं है। सोसाइटी में सिक्योरिटी की जो व्यवस्था है उसको भी काफ़ी बढ़ा दिया गया है। अरविंद के मुताबिक अब तक अंजू और अरविंद का तलाक नहीं हुआ है और तलाक लेने में कम से कम चार से छः महीने लगते हैं, लेकिन अंजू को भारत आने के लिए केवल एक ही महीने की एनओसी मिली है। तलाक होने के बाद अंजू को बच्चों की कस्टडी भी मिल सकती है। आपको बता दें कि चौंतीस साल की अंजू इस्लाम अपनाने के बाद अब फातिमा के नाम से जानी जाती है। उसने चौबीस जुलाई को उनतीस साल के नसरुल्लाह से शादी की थी। नसरुल्लाह का घर पाकिस्तान में है। दोनों की पहली मुलाकात फेसबुक पर हुई और दोस्ती परवान चढ़ गई और दोस्ती प्यार में कब बदल गई। भारत आने के बाद अब अंजू ने मीडिया से बातचीत में कहा है कि उसे पाकिस्तान में बहुत प्यार मिलता है, बहुत रेस्पेक्ट मिलती है और वो वहाँ पर खुश है। और राजस्थान आने के बाद अंजू ना अभी तक अपने पिता के घर पहुंची है, ना ही अपने पति के घर पहुंची है। अंजू अब तक कहाँ है किसी को नहीं मालूम। अंजू अभी तक गायब है। इसके बाद काफ़ी सारे सवाल हैं वो यहाँ पर उठ रहे हैं। आखिर अंजू कहाँ गई? आखिर देश की सुरक्षा एजेंसियां इतनी कमज़ोर है, लगातार अंजू की तलाश में जुटे हैं लेकिन अंजू नहीं मिल रही है। सीमा की सुरक्षा पर है बहुत सारे सवाल खड़े होते हैं। आपको क्या लगता है कि भारत और पाकिस्तान की जो सीमा है वो उसकी सुरक्षा व्यवस्था इतनी कमज़ोर है कि कोई भी पाकिस्तान से भारत कभी भी आ पाए, कोई भी भारत से पाकिस्तान कभी भी जा पाए, कोई जांच नहीं, कोई पड़ताल नहीं। इस बात का जिक्र मैंने भी किया है, बहुत सारे और एजेंसियों ने भी किया है। क्या इसकी जांच होना चाहिए या नहीं होना चाहिए? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। ऐसी ही और जानकारियों के लिए जुड़े रहिए राजस्थान Samvad के साथ।
कौन देखता है अब टीवी? टीवी पर आपको कितनों ने देखा, ये कैसे पता चलेगा? घर घर इंटरनेट पहुंचने के बाद अब सब कुछ है डिजिटल।
आपका वीडियो कितनों ने देखा ये हर पल आपको पता चलेगा, इसलिए डिजिटल मीडिया में बनाइए अपनी पहचान।
साढ़े चार करोड़ से ज्यादा व्यूज और तीन लाख सत्ताईस हजार से ज्यादा सब्सक्राइबर वाले राजस्थान के चैनल Rajasthan Samvad पर करवाइए कवरेज।
ज्यादा जानकारी के लिए व्हाट्सएप करें seven double three double nine double zero five four nine पर।